राधे राधे दोस्तों, स्वागत है आपका Santosh Creative Garden में। आज आपके साथ में हैंगिंग बास्केट का एक बहुत ही खूबसूरत सा plant शेयर कर रही हूँ, जिसको वेंडरिंग जू कहते हैं। ये जो है वो दो तरीके से मिलता है, मतलब आपको ये वाला कलर मिल जाएगा और इसमें एक जो वेरीगेटेड वाली वैरायटी आती है जिसमें वाइट जो शेड होता है वो ज़्यादा होता है, वो आपको मिल जाएगा नर्सरीज पे। अगर आपकी इसकी रेट की बात करूँ तो ये आपको लगभग 50 से 70 रुपीज़ के अंदर पूरा जो पोट भरा हुआ होता है वो इस plant का मिल जाता है और उससे आप ढेरों जो plant है वो अलग-अलग बना सकते हैं। अगर इसकी सॉइल मिक्स की बात करूँ तो इसको एक वेल ड्रेन सॉइल मिक्स चाहिए। ये चूँकि अगर आप हैंगिंग बास्केट में इस plant को लगाते हैं तो आप बहुत ही लाइट वेट और जो है एकदम पोरस वाली मिट्टी बनाइए। जैसे मैंने जो इसकी मिट्टी बनाई थी उसके अंदर मैंने जो है कोकोपिट, उसके बाद में वर्मी कंपोस्ट और कुछ हिस्सा मैंने मिट्टी का लिया था ताकि ये बास्केट जो है वो हल्की भी रहे और इसके अंदर जो है नमी बनी रहे हल्की हल्की और पानी जो है वो रुके नहीं। तो इसके लिए हल्का सा जो 10% मैंने उसमें सैंड भी मिक्स किया था। अब उसके बाद में मैं अगर इसकी वाटर रिक्वायरमेंट की बात करूँ तो देखिए इसको ज़्यादा पानी पसंद नहीं है, क्योंकि आप देखिए अगर मैं आपके इसको स्टेम दिखाती हूँ तो ये एक सक्लेंट वैरायटी की जो है वो थोड़ा सा इसमें टच आता है। तो अगर आप पानी ज़्यादा देंगे तो इसकी जो रूट्स हैं ऊपर से plant बहुत हेल्दी दिखेगा, लेकिन रूट्स धीरे धीरे काली होके ख़राब हो जाएगी और plant आपका डाई बैक कर जाएगा। तो बस इसके अंदर मिट्टी जो ऐसी है कि उसमें नमी बनी रहे, लेकिन मिट्टी सौगी नहीं होनी चाहिए। तो आप अभी जैसे सर्दी का मौसम चल रहा है तो मैं इसको 2 से 3 दिन में इसको पानी देती हूँ हल्का सा कि हाँ इसकी जो मिट्टी है वो नम बनी रहे। उसके बाद अगर मैं इसकी सनलाइट रिक्वायरमेंट की बात करती हूँ तो देखिए अगर आप इसको ऐसी जगह लगाते हैं जहाँ इसको मॉर्निंग की 1 से 2 घंटे की डायरेक्ट सनलाइट मिले, और अगर वैसा भी नहीं है तो इसको पूरे दिन भर ब्राइट लाइट मिलनी चाहिए। तो इसके जो कलर्स होते हैं वो बहुत अच्छे से निकल के आते हैं और इसकी जो ग्रोथ है वो भी बहुत ही प्यारी ग्रोथ होगी। तो आपको इस जगह रखना है जहाँ इसको ब्राइट लाइट मिले, अंधेरा इसको पसंद नहीं है। अगर आप सन डायरेक्ट सनलाइट इसको नहीं दे सकते मॉर्निंग की तो भी आपका ब्राइट लाइट में भी ये बहुत अच्छे से plant चलता रहेगा। अब अगर मैं इसकी फर्टिलाइज़र की बात करूँ तो देखिए जो कंपोस्ट फर्टिलाइज़र है, जो लिक्विड, वो इसे सबसे ज़्यादा पसंद है। वो आप इसे फीड कीजिए, इसकी जो ग्रोथ है वो बहुत तेज़ी से होगी, बहुत ही अच्छी ग्रोथ होगी। और बस इसके अलावा आपको इसमें कुछ भी फर्टिलाइज़ नहीं करना है। मैं सिर्फ इसको कंपोस्ट फर्टिलाइज़ करती हूँ, वो भी लिक्विड बना के। तो आप बस उसे फीड कीजिए। आप उसको जैसे इस विंटर में प्लांट्स को थोड़ी कम ज़रूरत होती है फर्टिलाइज़र की इसे, तो मंथ में एक बार, और आप बाकी के मौसम के अंदर इसको 15 से 20 दिन में एक बार वो फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। इससे इसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी होगी। अब अगर इसके propagation की बात करें तो देखिए आप को दिखाती हूँ कि इसकी हर जगह, हर जो इसके हैं वहाँ से देखिए रूट्स निकली हुई है। आपको ये दिख रही होगी पतली पतली सी इसकी जो रूट्स हैं वो इसकी जो ब्रांचेस से हैं रूट्स निकलती है। ये देखिए, ये इस तरीके से ये वाली जो रूट्स हैं वो। तो ये आप इसकी कोई भी कितनी भी छोटी सी छोटी कटिंग, आप इसको जैसे ये इतनी सी है, इसको यहाँ से कट कीजिए और आप मिट्टी में दबा दीजिए, इससे एक नया plant तैयार हो जाएगा। अगर pot की बात करूँ मैं इसकी, तो छोटे से छोटा अगर जो कॉफ़ी कप होते हैं, जो चाय या कॉफ़ी के लिए जो मग या कप होते हैं, उसमें भी आप इसे लगाएंगे तो ये बहुत आसानी से चलती है, बहुत ही इजीली grow करती है और बहुत ही खूबसूरत आपके जो घर को लुक देती है। तो इसके लिए बड़े pot की, छोटे pot की कुछ नहीं है। आप जो किसी अगर दूसरे प्लांट्स लगे हुए हैं उनके अंदर साइड में लगा दीजिए इसको, तो ये बिल्कुल घनी होके फैल जाएगी और बहुत खूबसूरत लगेगी। और हैंगिंग बास्केट में ये सबसे ज़्यादा अच्छी लगती है क्योंकि नीचे हैंग करती रहती है। तो एक बहुत ही कम केयर का बहुत खूबसूरत सा एक हैंगिंग बास्केट का नीचे का बहुत ही प्यारा सा plant है, जिसे आप अपने गार्डन में जगह दे सकते हैं और गार्डन की खूबसूरती को बढ़ा सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए।